Welcome to Autoshift. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Hyundai Venue N line के बारे में, जो कि फाइनली लॉन्च कर दी गई है, जिसको अनवील करा गया था थोड़े ही दिनों पहले। अब लॉन्च प्राइस अगर मैं बात करूं तो बारह लाख सोलह हजार रुपए में ये लॉन्च करी गई है। इक्कीस हजार के टोकन अमाउंट से आप इसे अपनी एक नई एसयूवी को बुक करा सकते हो, ऑनलाइन भी करा सकते हो या आप सिग्नेचर डीलरशिप जो Hyundai की है वहां जाके भी आप इसे N-Line को बुक करा सकते हो। अब चलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे वेरिएंट्स के बारे में, चेंजेस के बारे में, कलर ऑप्शन के बारे में और इंजन और ट्रांसमिशन ऑप्शन आपको इसमें क्या क्या देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं वेरिएंट्स के साथ ही। N6 और N8 variant में आपको देखने को मिलेगी काफी ज्यादा एक्सटीरियर एनहेंसमेंट और इंटीरियर एनहेंसमेंट करी गई है ताकि जो स्टैंडर्ड और रेगुलर मॉडल है उससे आप डिफ्रेंशिएट इसे कर सके। कलर ऑप्शन की बात करें तो तीन डुअल टोन कलर ऑप्शन और आपको दो सिंगल टोन कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। डुअल टोन की मैं बात करूं तो thunder blue with black roof आपको मिल जाएगी, polar white with black roof, shadow grey with black roof, ये आपके डुअल टोन कलर ऑप्शन है। अगर मैं सिंगल टोन कलर ऑप्शन की बात करूं तो पोलर व्हाइट और शैडो ग्रे आपको इसमें एक्सटीरियर कलर ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। अब एक्सटीरियर में क्या क्या चेंज करा गया है रेगुलर मॉडल के कंपैरिजन में, उसकी मैं बात कर लेता हूं। इसमें आपको DARK क्रोम फिनिश आपको फ्रंट ग्रिल मिल जाएगी, N-Line के आपको एम्बलम देखने को मिल जाएगा साइड में, फ्रंट में और रेयर बूट लिड पे। उसी के अलावा स्पोर्टी स्पॉइलर आपको देखने को मिलेगा जो कि टेल गेट के ऊपर माउंटेड करा गया, जो कि ब्लैक में आपको देखने को मिलेगा। 16 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, N-Line की ब्रांडिंग उस पर मिल जाएगी, ब्रेक कैलिपर्स मिल जाएंगे जो कि रेड कलर में पेंट करे गए हैं और पूरी बॉडी पे आपको रेड एक्सेंट्स जो है वो लोअर बम्पर पे और साइड क्लैडिंग्स पे देखने को मिल जाएंगी, जो कि देखने में काफी ज्यादा स्पोर्टी लगती है। उसी के अलावा N-Line में आपको एक unique dash cam dual camera setup भी देखने को मिलता है। इंटीरियर में बात करें तो ऑल ब्लैक इंटीरियर आपको मिलेगा, लास्ट टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट देखने को मिल जाएगा, Android Auto, Apple CarPlay, Blue Link tank connectivity, home to car, Alexa, Google voice assist, ये जो फीचर्स आपको स्टैंडर्ड मॉडल में देखने को मिलते थे वही फीचर्स इसमें भी एड ऑन करे गए हैं। 60 प्लस कार कनेक्टेड फीचर्स इसमें मिल जाएंगे। उसी के साथ साथ जो i20 N-Line जो लास्ट ईयर लॉन्च करी गई थी, उसी तरह से Venue N-Line जो है वो सब छोटे छोटे मैकेनिकल चेंजेस के साथ भी लॉन्च करी गई है। मैकेनिकल चेंजेस में मेनली जो करा गया है वो सस्पेंशन को थोड़ा सा ट्यून करा गया है ताकि आपको स्पोर्टी फीडबैक मिल सके। चारों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगी और ये N-Line जो है वो रेंज में, Venue के वेरिएंट्स की रेंज में सबसे टॉप पे रखी जाने वाली है। उसी के अलावा अगर मैं सेफ्टी की बात करूं तो 30 सेफ्टी फीचर्स इसमें और ऐड करे गए हैं, प्लस इसमें आपको 20 प्लस स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स भी इसमें देखने को मिलेंगे, जो कि इंक्लूड करता है vehicle stability management, electronic stability control, hill assist control, dual airbags, ISOFIX child mounting, ABS with EBD, brake assist, parking assist sensors, camera with dynamic guidelines, headlamp escort function and more and more and more. बहुत सारे फीचर्स जो है इसमें अब सेफ्टी में ऐड करे गए हैं। इसी के साथ साथ आपको इसमें एक ड्राइव मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं, जिसमें नॉर्मल, इको, स्पोर्ट तीन आपको ड्राइव मोड मिल जाएंगे। इंजन ऑप्शन की बात करें तो 1 litre 3 cylinder Kappa turbo GDI petrol engine इसमें आपको देखने को मिलेगा, जो कि पावर डेवलप करेगा 120 पीएस की और 172 का पीक टॉर्क आपको डेवलप करके देगा। ट्रांसमिशन ऑप्शन एक ही है, जैसे आपको इंजन ऑप्शन एक मिला है, इसमें ट्रांसमिशन ऑप्शन भी आपको एक ही मिलने वाला है, जो कि है सेवन स्पीड का डुअल क्लच ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। ये था हमारे आज इस वीडियो में Hyundai Venue N line के बारे में। कैसी लगी आपको Hyundai Venue N line, हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। नमस्कार।